के बात है, बड़ी खुश नजर आ रही है।
पिताजी का फोन था।
अरे मेरे लड्डू का मतलब ससुर जी का है।
हाँ।
हम बुलाए हैं के?
नहीं, कल आ रहे हैं वो।
हैं कल आ रहे हैं?
हम्म।
वो बताई भी ना तने, पहले बताती तो कुछ तैयारी तो करते।
इसमें तैयारी की कौन सी बात है?
अरे यार इतना बड़ा आदमी हमारे घर में आ रहा है, कुछ तैयारी तो करनी पड़ेगी।
जैसा आप सोच रहे हो वैसा कुछ नहीं है।
अरे यार तू डिस्टर्ब मत करे, मुझे सोचने दे तड़की के के करना है। एक बात बता, रोटियों का तो तू संभाल लेगी या मैं हलवाई लगा दूं?
आप उसकी टेंशन ना लो, मैं खाना बना लूंगी।
अरे यार मुझे सोचने दे।
आप चिंता मत करो, मैं सब संभाल लूंगी।
हाँ हाँ बस ठीक है, और बाकी मैं देखता हूँ क्या करना है। अरे यार मेरा लड्डू आ रहा है, आज तो ससुर जी आ रहे हैं, आज तो <laughs> गाड़ी सब, एक गाड़ी तो यहाँ खड़ी हो जाओगी, एक यहाँ इसके पीछे ही खड़ी हो जाएगी, ज्यादा हुई तो उंगे धर्मपाल के घेर में कर देंगे। अरे कहाँ गए? या बाइक पता नहीं किसकी खड़ी कर गया कौन। भाई जब इनके जगह मारे बाहर क्यों करें खड़ी? अब देखो you tractor यहाँ खड़ा कर दिया, इनके इतना बड़ा घेर है पर मारे बाहर फूंक के जाओगे। अरे या थोड़ी सी पहले बता देती तो मैं ये प्लॉट ही ना साफ करवा देता, सारी गाड़ी इसी में खड़ी हो जाती। अरे यार you tractor हट जा तो ड्राइवर की खाट तो यहाँ गिर जा, और सिक्योरिटी वाले सिक्योरिटी वाले तो मेरे ख्याल से भीतर गए ही जाओगे है ना। रोटी की बूझ आता हूँ उससे, पर बूझना के यार, उसका बाप आ रहा है, इंतजाम तो करेगी, रात कह भी दी थी। अरे अब यू हलन कहाँ से आ गया?
अरे लाला,
ओ भैया यहाँ पहले ही भीड़ हो रही है, यहाँ कार खड़ी होनी है, एक ट्रैक्टर खड़ा है, एक मोटरसाइकिल खड़ी है, अब तुझे भी यहीं खड़ा कर लूं छोटा हाथी। भैया आगे को होले, यहाँ जगह बना रहा हूँ मैं, गाड़ी आऊंगी।
चौधरी हरवीर का मकान यो ही है के?
हाँ हाँ यू ही है, जा लिकड़ जाब।
अरे भाभ्या बेटी, अरे मेरी बेटी,
बेटी ओए कहाँ बढ़ रहा पेटी?
पिताजी,
अरे मेरी बेटी, अरे मेरी बेटी, चुप कर, चुप हो जा।
पिताजी, पिताजी मुझे माफ कर दो।
बिन बताए विदा होली, इतनी भारी तो ना दी मैंने तू।
आओ पिताजी बैठो, आओ बैठो पिताजी।
कोई दिखाई ना दे रहा।
पिताजी, माँ जी और पिताजी तो घेर पे हैं और आपके दामाद ये खड़े।
<laughs> जमाई राजा,
नमस्ते पिताजी,
नमस्ते बेटा, नमस्ते।
हमें माफ कर दो।
खुश रहो, खुश रहो।
<laughs> कितने दयालु हैं, माफ भी कर दिया कहते ही। पिताजी वो आपकी गाड़ी, ड्राइवर, सिक्योरिटी पिक्योरिटी सब।
गाड़ी? हम तो बस में लटक का आए और यो धरा थारा सामान। इतनी भीड़ में भी मैंने सामान को कुछ नहीं होने दिया।
माँ जी पिताजी आ गए।
राम राम जी।
राम राम जी। माफ करना, पहचाना नहीं है आपको।
पिताजी ये मेरे पिताजी हैं।
ओ हो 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 समधी जी, चलो आज आपके दर्शन हो गए।
<laughs>
और सब ठीक ठाक है?
सब बढ़िया।
चाय वाय ना बनाई बेटे?
माँ जी अभी न बनाई चाय।
तो बना ले।
भाई हम भी नू कहें, जो कुदरत करे सब ठीक ही करे। हमें तो जब पता लगा जब बालकों ने कोर्ट मैरिज कर ली, लेकिन फिर भी हम जो हैं अपने लड़के की तरफ से माफी मांगे।
क्यों शर्मिंदा कर रहे हो समधी जी? ताली कदी एक हाथ से नहीं बजे करती। इस काम में दोनों बालक बराबर के जिम्मेदार हैं।
हाँ खैर ये तो ठीक कहो आप। रणबीर बैठ ले, ससुर जी तेरे पहली बार आए हैं, बात कर भाई।
हाँ, आपका M D H का कारोबार कैसा चल रहा है जी?
यूं समझो M D H के सहारे ही रोटी मिल रही है, उसके सहारे ही बालक पल रहे। <laughs>
कितने बच्चे हैं जी आपके?
जी भाभ्या सहित तीन है।
हाँ हाँ जी, M D H का तो मतलब वही होगा ना जी वो।
हाँ वही मंगू देसी हलवाई, हमारी दुकान का नाम है, जलेबी बनावे हैं हम। <laughs>
जलेबी बनाना तो बहुत अच्छी बात है और जलेबी स्वादिष्ट भी बहुत होती है।
हमारी दुकान की जलेबी पूरे एरिया को स्वाद लगे और लो आपके लिए भी लाया, खाओ।
ले भाई रणबीर, तेरे ससुर जी जलेबी लाए हैं।
<laughs> बहुत स्वाद है, खाओ, बहुत स्वाद है। <laughs> मारा जमाई राजा। <laughs>
तो यूं तो तेरा M D H, मंगू देसी हलवाई कनस्तर।
मैंने तो तुम्हें कई बार बताने की कोशिश करी थी पर आपने मेरी सुनी कहाँ थी। बोल रहे थे मुझे सब पता है।
अरे तू बताती तो मैं सुनता, तुझे बतानी ना होगी।
मैंने तो तुम्हें कई बार बतानी चाहिए पर तुम मेरी बीच में बात काट देते थे। बोल रहे थे मुझे सब पता है M D H का।
अरे तू बहस मत करे, मेरा पहले ही दिमाग खराब है।
अच्छा एक बात बताओ, अगर ये आपको पहले पता होता तो तुम मुझसे शादी नहीं करते?
मुझे ना पता।
अरे यार इन्होंने यू की राड़ा रोप दिया, ले दे के एक तो पसंद आई थी, उसी में पिताजी की टांग अड़ गई। बेटे रणबीर अब तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो न्यू काम नहीं चलेगा।